Dear student, question number 1 to 5 समझ लिए। समझने के बाद अब आता है क्वेश्चन नंबर 6 एंड 7 की बारी, जहां पर इन दोनों के कंप्लीट सॉल्यूशन, क्योंकि दोनों क्वेश्चन अलग अलग नेचर के हैं। जहां पर हम क्वेश्चन नंबर 6 में एरियर के साथ पढ़ेंगे, जहां पर इक्विटी एंड प्रीफरेंस शेयर दोनों की एंट्री एक साथ करने के लिए कहा गया है, एंट्री विथ कैश बुक। वहीं पर जो क्वेश्चन नंबर 7 है, हमारे लिए यहाँ पर पॉइंट दे रखा है ओवर सब्सक्रिप्शन का। We have to pass the entry for over subscription and also we have to prepare cash book. एक चीज़ खास बताया था मैंने, अगर किसी भी क्वेश्चन में आपसे कैश बुक बनाने के लिए कहा जा रहा है, इसका मतलब क्लियर है कि हमें केवल और केवल ड्यू करने की एंट्री करनी होगी, मतलब entry related to share capital की एंट्री करनी है। मतलब साफ है, बैंक की रिसीविंग की एंट्री हमें नहीं करनी है, क्योंकि बैंक की रिसीविंग डायरेक्ट कैश बुक में होती है। तो क्वेश्चन नंबर 6 की बात करेंगे। सबसे पहले here is the question number 6। Okay, थोड़ा सा क्वेश्चन जो पढ़ेंगे ना, इस क्वेश्चन में क्या ना दो चीज एक साथ दे रखा है, वही इसको अलग करता है कि we have equity shares as well as preference share. That is a limited company offer for subscription of 1 lakh equity shares. Equity shares कितने हैं? 1 lakh of 10 each with a premium of 2 rupees. इसका मतलब इक्विटी शेयर्स को 12 रुपये में इशू किया जा रहा है। And there is 12 lakh preference shares. Preference share का नेम के आगे परसेंटेज लगा रहता है। इसका मतलब क्या है पता है ना? इसका मतलब जब मैंने थ्योरी पढ़ाया था फर्स्ट लेक्चर में बता दिया था कि 10% प्रीफरेंस शेयर का मतलब होता है प्रीफरेंस शेयर की फिक्स डिविडेंड है। ये बिजनेस को नफ़ा होता है नुकसान होता है मतलब नहीं है, उनको 10% का डिविडेंड मिलना है तो है, ठीक है। और वो 10 रुपीज़ के हिसाब से ये भी इश्यू किया गया है। अब जब कॉल हो गया है इक्विटी शेयर का एप्लीकेशन 3 रुपीज़, अलॉटमेंट में 5 रुपीज़ विद प्रीमियम, प्रीमियम कितना रुपीज़ है? 2 रुपीज़। इसका अलॉटमेंट में कॉल किया गया 3 + 2, 3 rupees per share capital, 2 rupees per security premium. And first and final call, एक ही कॉल में सारा पैसा मांगा जाए, that is 4 rupees, right. Preference share का क्या हो गया? 3, 4 एंड 3 रुपीज़ में हमसे क्या करना है, all the shares were fully subscribed, called up and paid up. सारे शेयर्स कितने इशू किए? 1 लाख इक्विटी शेयर्स, 2 लाख प्रीफरेंस शेयर, दोनों इशू हो गए, दोनों को सब्सक्राइब किया गया, सारे के सारे पैसे भी आ गए, मतलब हर एक कॉल का पैसा हो गया, कोई ड्यू नहीं, कोई एरियर नहीं, कोई एडवांस नहीं, कुछ नहीं। हमसे कहा गया you have to pass the general entry as well as the cash book. पहले जनरल एंट्री करना है और जनरल एंट्री करने के बाद कैश बुक। कैश बुक मतलब बैंक की एंट्री और जनरल एंट्री का मतलब ओनली ड्यू की एंट्री। सबसे पहली एंट्री जब नॉर्मली करते थे bank account debit to share capital application account, ठीक है, bank account debit to share application account. अब यहाँ पर बैंक की एंट्री करनी नहीं है तो उसके तुरंत बाद जो सेकेंड एंट्री होती है share application account debit to share capital account, उसकी एंट्री करनी है, क्योंकि हमारे साथ एक साथ यहाँ पर दो चीज़ें हैं, इक्विटी और प्रीफरेंस, तो दोनों को अलग अलग नेम से लेकिन एक साथ एंट्री करेंगे। कैसे करेंगे? सबसे पहले हम बात करेंगे एप्लीकेशन की। यहाँ पर एप्लीकेशन इक्विटी पे कितना मांगा गया है, इक्विटी मांगा गया 3 रुपीज़ और प्रीफरेंस शेयर 10% प्रीफरेंस का कितना पैसा मांगा गया है, here is 3 rupees. ये है 1 लाख शेयर्स और ये है 2 लाख शेयर्स, यानी कि हमारा अमाउंट यहाँ पर 3 लाख रुपीज़ रिसीव होना है, ड्यू भी 3 लाख होना है और यहाँ पर 6 लाख रुपीज़ होना है। ठीक है, एंट्री करना है। एंट्री मैंने क्या कहा, बैंक की एंट्री करनी नहीं है, एप्लीकेशन की सेकेंड एंट्री पहले करनी है। तो ये हो जाएगा first, that is equity share application account debit, amount is 3 lakh. Okay, next 10% preference share application account, the amount of preference share that is 6 lakh. Okay, complete हो गया। अब इसको ट्रांसफर करो। ट्रांसफर इक्विटी शेयर के लिए इक्विटी शेयर कैपिटल होगा, प्रीफरेंस शेयर के लिए प्रीफरेंस शेयर कैपिटल होगा, दोनों के लिए अलग होगा यहां पर भी। That is to equity share capital account, this one 3 lakh rupees and second to 10% preference share capital account. मैंने खाली प्रीफी लिखा है, इसका मतलब होता है यहाँ पर प्रीफरेंस पूरा होगा, शॉर्ट में लिखा है ताकि टाइम ज़्यादा आपका वेस्ट ना हो। ये हो गया फर्स्ट। सेकंड जो होता है अलॉटमेंट, अलॉटमेंट की पहली होती है ड्यू, उसके बाद होता है रिसीविंग की एंट्री। रिसीविंग मतलब बैंक की एंट्री, तो बैंक की एंट्री करनी नहीं है तो पहले ड्यू की एंट्री कर लेते हैं डायरेक्ट। तो ड्यू की एंट्री करेंगे, यहाँ पर भी दो चीज़ अलग अलग, दोनों की एंट्री करेंगे लेकिन एक साथ, that is equity share allotment account debit. अब इक्विटी शेयर अलॉटमेंट के लिए कितना, इक्विटी शेयर अलॉटमेंट में मांगा जा रहा है 3-5 रुपये, लेकिन उसमें भी है फेयर, क्या है 3 रुपये है शेयर कैपिटल का, 2 रुपये का है इसका प्रीमियम का। इसका मतलब होता है 1 लाख शेयर है तो हमारे पास आ जाएगा 3 लाख और ये हो जाएगा हमारे पास 1 यानी कि 2 लाख, टोटल मिला के कितना पैसा हो जाएगा 5 लाख। तो यहाँ पर हम ड्यू करेंगे this one 5 lakh rupees. Preference share हमारे पास कितने हैं, 2 lakh preference share multiply by allotment कितना मांगा गया है 4 रुपीज़, इसका मतलब ये हो जाएगा 8 लाख। तो इसकी एंट्री करेंगे, that is 10% preference share allotment account debit, amount is 8 lakh. ठीक है, समझ में आ गया। अब ट्रांसफर करना है कहां पर, शेयर कैपिटल में, to equity share capital account. Equity share capital में कितना जाएगा 3 लाख रुपीस, क्योंकि उसके बाद का जो 2 लाख रुपए कहेंगे सर यहाँ तो इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अपने 5 लाख रखा, बेटा 5 लाख जो है उसमें शेयर कैपिटल का भी है और सिक्योरिटी प्रीमियम, सिक्योरिटी प्रीमियम credit होता है, आप सबको पता होना चाहिए। तो इक्विटी शेयर कैपिटल में जाएगा यहाँ पर 3 लाख और बचा जो 2 लाख रुपीज़ है उस 2 लाख की रुपीज़ की एंट्री करेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम में, that is securities premium account हो गया इक्विटी। और लेकिन हमारे पास बचा है प्रीफरेंस शेयर, इसको भी एंट्री करो, that is 10% preference share capital. और प्रीफरेंस शेयर तो पूरा आएगा, यहाँ पर कोई हमारा प्रीमियम वगैरह नहीं है, तो 8 लाख पूरा लिखिए, ठीक है। ये 8 लाख हो गया, ये कंप्लीट हो गया अलॉटमेंट। उसके बाद है फर्स्ट कॉल, यानी कि एक साथ हो गया फर्स्ट एंड फाइनल कॉल। तो इसकी एंट्री क्या करेंगे, फर्स्ट कॉल जो इक्विटी है, इक्विटी फर्स्ट कॉल है 4 रुपये, यानी कि 1 लाख, तो कितना हो जाएगा 4 लाख रुपीज़। वहीं पर अगर प्रीफरेंस की बात करते हैं, प्रीफरेंस शेयर है 3 रुपये, number of share is 2 lakh, that is 6 lakh rupees. यहाँ पर भी ड्यू की एंट्री करेंगे, कैसे करेंगे, तो पहले एंट्री करेंगे यहाँ पर, that is equity share first call account, कितना है 4 लाख, ठीक है, और 10% preference share first call account, इसका अमाउंट कितना है 6 लाख रुपीस हो गया। ट्रांसफर करेंगे शेयर कैपिटल में, to equity share capital account 4 lakh, right, to 10% preference share capital account, amount is 6 lakh. अब ड्यू की एंट्री तो कंप्लीट हो गई। अब हमसे कहा गया है कि जब सारी एंट्री कंप्लीट हो जाए तो प्रिपेयर करो क्या चीज़, you have to prepare cash book. यहाँ जो कैश बुक बनता है वो बनता है विद बैंक कॉलम, यानी कि बैंक में अमाउंट रिसीव होगा, और अमाउंट जब रिसीव होगा बारी बारी आप सबको पता है इक्विटी का भी पैसा आ रहा है, प्रीफरेंस का पैसा आ रहा है, सबसे पहले शेयर कैपिटल का पैसा होता है। तो लिखिए यहाँ पर first that is equity share application account. तो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन में कितना पैसा आ रहा था, 1 लाख 3 के हिसाब से, that is 3 lakh rupees, ठीक है। उसके तुरंत बाद आ रहा था 10% प्रीफरेंस शेयर एप्लीकेशन का अमाउंट, और इसका अमाउंट कितना होता है 3 रुपीज़, 3 2 जा 6 लाख रुपीज़, ठीक है। नेक्स्ट है अलॉटमेंट का, equity share allotment account. Allotment का कितना 5 रुपए का, यानी कि 5 बन जा 5 लाख, और वहीं पर 10% प्रीफरेंस शेयर का अमाउंट हो जाएगा, प्रीफरेंस शेयर अलॉटमेंट का कितना रुपीज़ है 4 रुपीज़, 4 2 जा 8 लाख, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है first call equity share First call account, equity share first call में है 4, 4 1 1, that is 4 lakh rupees, और यहाँ पर हो जाएगा 10% प्रीफरेंस शेयर फर्स्ट कॉल, कितना हो जाएगा 3 2 जा 6 लाख रुपीज़। कोई एरियर कोई ड्यू वगैरह कुछ भी नहीं। अब हमें क्या करना है, इनका टोटल करना है। करो टोटल, टोटल करेंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर टोटल करेंगे तो 3 6 9 9 और 5 that is 14, 8 22, 22 और 6 32, ये हो जाएगा हमारा 32 लाख। जो अमाउंट टोटल किया, क्योंकि हमारे पास क्रेडिट साइड में कुछ भी नहीं आया, इसको उठा के यहाँ लिख देंगे this one by balance CD, ये हो गया 32 लाख। टोटल हमारा कंप्लीट 32 लाख। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 6। अगर यहाँ तक किसी तरह का कोई डाउट होता है ना, बेझिझक कमेंट बॉक्स उठाइए, डाउट लिखिए और मुझे बताइए, आपके डाउट को पूरा तरह सॉल्व करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर 7, 6 से थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर कंडीशन कुछ ज़्यादा है। कंडीशन क्या क्या है, यहाँ पर ओवर सब्सक्रिप्शन भी है, आपसे कैश बुक प्रिपेयर करने के लिए भी कहा जा रहा है और साथ ही साथ आपसे बैलेंस शीट प्रिपेयर करने के लिए भी कहा जा रहा है, और सबसे खास बात यहाँ पर एरियर भी है 100 शेयर का। सब कुछ एक साथ करते हुए इस क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए। लिखा क्या है, Eastern Company Limited with an authorised capital of 10 lakh, authorised capital है 10 लाख रुपीस का, divided into shares of 10 each issued 50,000 shares at a premium of 3। 10 lakh के ऑथराइज्ड कैपिटल है, उसमें से 50,000 शेयर्स पब्लिक के लिए इशू किया गया। कितने रुपए के हिसाब से, 10 रुपए के हिसाब से 3 रुपए का प्रीमियम है, यानी कि 30 रुपीज़ के हिसाब से, राइट। एप्लीकेशन पे कॉल किया गया 3 रुपीज़, अलॉटमेंट में कॉल किया गया 5 rupees, that means 2 plus 3, 2 rupees for share capital and 3 rupees for security premium, and first call 3 rupees and the balance and when required. Balance जो बचा हुआ है जब रिक्वायर्ड होगा, फिलहाल हम ये मान के चलते हैं नहीं मांगा गया है। When required लिखा हुआ था जब मांगा जाए, मतलब मांगा नहीं गया है तो छोड़िए। अभी आगे क्या जा रहा है, एप्लीकेशन पर रिसीट फॉर 60,000 शेयर्स। देखिए 50,000 शेयर इश्यू हो गया है, 60,000 रिसीव हो रहा है, इसका मतलब 10,000 शेयर हमारा पास क्या है, over. This one known as over subscription. 10,000 को एडजस्ट करना है। कंडीशन क्वेश्चन में ही गिवन होता है। And the directors allotted the shares for the follows, 40,000 shares receive full, यानी कि 40,000 को 40,000 शेयर पूरे दिए गए। 15,000 शेयर रिसीव्ड अलॉटमेंट ऑफ 8,000, 15,000 को 8,000 शेयर दिए गए, प्रोरेटा हो रहा है। और 5,000 शेयर को 2,000 शेयर दिए जा रहे हैं। कह रहा है जो बचा हुआ है वो वापस हो रहा है, कुछ बचा ही नहीं रहा है। क्यों? जब एडजस्ट कर रहे हैं कितना हो रहा है, 40 55 60, 60,000 एप्लीकेशन को हमारे पास 40, 8, 50, 50,000 शेयर्स में एडजस्ट कर दिया जा रहा है कि 10,000 जो एक्सेस हुआ ऑल are adjusted, कुछ भी रिफंड नहीं हो रहा है। आगे कह रहे हैं all the due on allotment were received, allotment तक सब कुछ रिसीव हो गया। First was call was made and the money was received with the exception of call due 100। First call जब रिसीव हुआ हमने ये देखा 100 शेयरों का पैसा नहीं आया। Next give journal entry, cash book and balance sheet. Journal entry करना है और जर्नल एंट्री करने के लिए आपको पता है एप्लीकेशन और जर्नल एंट्री में ही सारा एडजस्टमेंट हो जाता है एप्लीकेशन के साथ, क्योंकि बैंक की एंट्री करनी नहीं है तो हमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा। ध्यान में ये रखना पड़ेगा कि कंपनी ने एप्लीकेशन पे मांगा कितना, एप्लीकेशन पे मांगा कंपनी ने that is 3 rupees. तो कंपनी को ने इशू कितना किया था, 50,000 शेयर्स। तो 50,000 मल्टीप्लाई बाय 3 कंपनी को कितना ऐसा मिलना चाहिए था, 1,50,000। लेकिन कंपनी को जब रिसीव हुआ कितने रिसीव हुए, 60,000 एप्लीकेशन, यानी कि 1,80,000। कहने का मतलब होता है कंपनी के पास कितने पैसे एक्सेस हो गए, this one excess money, this one known as application. और ये सारा का सारा एडजस्ट हो रहा है कहाँ पर, अलॉटमेंट में। कहाँ हो रहा है, अलॉटमेंट। Because क्योंकि कैश बुक बनाने के लिए कहा गया है तो हमें यहाँ पर बैंक की एंट्री नहीं करनी है, डायरेक्ट सेकेंड एंट्री करेंगे। सेकेंड एंट्री क्या होगा, that is share application account debit to share capital account. Share capital में कितना पैसा जाएगा, जितना एक्चुअली में कंपनी ने डिमांड किया था 1,50,000। और जो एक्सेस मनी है कितना रुपीज़ है, 30,000। ये सारा ट्रांसफर कर दो शेयर अलॉटमेंट में, टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट। तो टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, 1,80,000। हो गया, क्लियर समझ में आ गया। और जब अलॉटमेंट की बात करते हैं, अलॉटमेंट में कितना कॉल गया, विद प्रीमियम 5 रुपीज़, यानी कि 2 + 3। हमारे पास नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, 50,000। इसका मतलब ये हुआ यहाँ पर शेयर कैपिटल में जाएगा 1 लाख और सिक्योरिटी प्रीमियम में जाएगा 1,50,000। ओवरऑल कितना हो जाएगा, 2,50,000 हमारा ड्यू हो जाएगा। ठीक है, हमें पता है ऑलरेडी 30,000 हमारा एडवांस में आ चुका है, तो 30,000 को लेस कर दो तो एक्चुअली में बैंक में कितना रिसीव होगा, 2,20,000। इसको याद रखना कि कैश बुक में 2,20,000 की एंट्री करेंगे, बट यहाँ पर केवल ड्यू की एंट्री करेंगे। और ड्यू की एंट्री कैसे करेंगे, that is share allotment account debit. कितना हो गया शेयर अलॉटमेंट का, 2,50,000 to share capital 1 lakh, and बचा जो 1,50,000 है वो किस चीज़ का है, सिक्योरिटी प्रीमियम का, टू securities premium account, right. ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद जब फर्स्ट कॉल की बारी हो रही है, फर्स्ट कॉल में, ठीक है, तो फर्स्ट कॉल में कितना रुपये मांगा गया, 3 रुपये। तो 50 मल्टीप्लाई 3 यानी कितना पैसा आना चाहिए, 1,50,000, 1.5 लाख। लेकिन उसमें से एक बंदा है जिसके पास 100 शेयर है, उसने अपना पैसा नहीं दिया, तो 1.5 लाख तो ड्यू हो जाएगा। और 100 शेयरों ने अपना पैसा नहीं दिया तो 100 शेयर का 300 रुपये के हिसाब से पैसे नहीं आए, इसका मतलब हमारा कितना पैसा रिसीव होगा, 1,49,700। ये बैंक में चलाएगा। ये एप्लीकेशन का बैंक एंट्री, ये अलॉटमेंट का बैंक एंट्री, ये फर्स्ट कॉल का बैंक एंट्री, इतना ध्यान में रखिएगा यहाँ पर। लेकिन फर्स्ट कॉल को ड्यू करो, फर्स्ट कॉल की ड्यू की एंट्री हो जाएगी share first call account debit, due पूरा होना है और अमाउंट फुल कितना है 1,50,000 to share capital account 1,50,000, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। और फाइनल कॉल तो मांगा ही नहीं गया है, तो फाइनल कॉल को देखो, first and final duly receive the money receive with the first final call की कोई बात ही नहीं हुई है, तो फाइनल कॉल की जब कोई बात नहीं हुई है छोड़ो फाइनल कॉल को, हमें देखने की जरूरत नहीं है। अब करेंगे आगे next, that is cash book. Cash book में हम क्या करेंगे, सबसे पहले एंट्री करेंगे शेयर एप्लीकेशन की, और शेयर एप्लीकेशन में कितना पैसा आ रहा है पूरा टोटल अमाउंट डालेंगे। कितना पैसा आ रहा था, 1,80,000, ठीक है, 30 रुपीज़ अलॉटमेंट का एडजस्टमेंट का अलग बात है। और दूसरी entry share allotment account, allotment कितना रिसीव हो रहा है, मैंने पहले कैलकुलेशन का 2,20,000, एक्चुअली में आ रहा था 2,50,000, लेकिन 30,000 ऊपर एडवांस में आ चुका है, तो यहाँ पर 30,000 को माइनस कर देंगे। फिर है शेयर फर्स्ट कॉल, और शेयर फर्स्ट कॉल का कितना आया बेटा, शेयर फर्स्ट कॉल का भी मैंने आपको एडजस्ट कर कैलकुलेट करके बताया। शेयर फर्स्ट कॉल का कितना पैसा आना चाहिए, that is 4,49,700 arrear को माइनस करके, तो यहाँ पर एरियर को माइनस कर दो और एंट्री कर दो, कितना हो जाएगा, that is 1,49,700। क्या कुछ और है यहाँ पर, कुछ भी नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसको टोटल कर देंगे, क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो इन सबको ऐड कर देंगे तो कितना हो रहा है, this one 0 0 7, here is 9 10 14 2 3 5, 5,49,700। जो ये आया उसकी एंट्री यहाँ कर देंगे बाय बैलेंस CD 5,49,700। Total कर दो यहाँ पर 5,49,700। Okay clear. लेकिन अब हमसे कहा जा रहा है कि भैया बैलेंस शीट भी तैयार करो, और बैलेंस शीट तैयार करने के लिए बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाओ। पहले बैलेंस शीट का फॉर्मेट कैसे बनता है, यहाँ बनेगा बैलेंस का फॉर्मेट is balance sheet, और यहाँ पर बनाएंगे हम क्या चीज़, नोट्स टू अकाउंट्स। यहाँ नोट्स टू अकाउंट बन जाएगा। जब बैलेंस शीट बनाइए हो जाएगा हमारा पार्टिकुलर्स, और यहाँ हो जाएगा अमाउंट। सबसे पहली जो हेडिंग होती है वो होता है इक्विटी एंड लायबिलिटीज, और उसमें जो पहला बनता है that is share capital, share holder fund, share holders fund, right. Share holder fund में दो ऑप्शन आते हैं, number one this one share capital, और ये वही शेयर कैपिटल है जिसको कैलकुलेट करना है कि कितना पैसा आएगा, और दूसरा होता है reserve and surplus, reserve and surplus. अब बात ये शेयर कैपिटल में कितना आएगा और रिजर्व एंड सरप्लस में कितना आएगा वो पता करने के लिए हमें नोट्स टू अकाउंट में आएगा। नोट्स टू अकाउंट में सबसे पहला हमें कैलकुलेट करने के amount of share capital, amount of share capital, और शेयर कैपिटल में जब कैलकुलेट करेंगे सबसे पहले क्या दे रखा है क्वेश्चन में, ऑथराइज्ड कैपिटल लिखो, ऑथराइज्ड कैपिटल। ऑथराइज्ड कैपिटल कितना है हमारे पास, 10 लाख। इससे कोई लेना देना नहीं है, इधर लिख के ऐसे छोड़ देंगे, डबल अंडरलाइन कर दो। उसके जस्ट बाद आएगा इश्यूड कैपिटल, इश्यूड कैपिटल कितना इश्यू किया गया कैपिटल, 50,000 मल्टीप्लाई बाई 10 ईच, तो कितना आना चाहिए यहाँ पर, 50 मल्टीप्लाई 10 that is 5 lakh rupees हो गया। इससे भी कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है सब्सक्राइब कैपिटल से। तो देखिए नेक्स्ट कितना जाएगा ये सब्सक्राइब कैपिटल, और सब्सक्राइब कैपिटल कितना आ जाएगा, हमारे पास फाइनल कॉल की डिमांड हुई नहीं है। जब फाइनल कॉल की डिमांड नहीं है तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, this one 50,000, और कॉल किया गया कितना रुपए, that is 2 3 and 2 5, 5 and 3 8, तो ये जाएगा कितना 8 5 ज़ा 40, यानी कि 4 लाख, 4 लाख हो गया। लेकिन इसमें एरियर रहा है तो एरियर के अमाउंट को माइनस को less calls in arrear, calls in arrear 100 share होगा, फाइनल कॉल का 3 यानी कि 300 रुपये यहाँ से कर दो माइनस, कितना रिसीव हो गया आ रहा है हमारे पास 3,99,400, 3,99,000, sorry 700, 4 बता रहा हूँ यहाँ पर, this one 700, right. एक चीज़ है ये हो गया। अब यहाँ पर दूसरा जो चीज़ है वो है हमारे पास क्या आना चाहिए, रिजर्व एंड सरप्लस। अब रिजर्व एंड सरप्लस हमें पता है कि सिक्योरिटी प्रीमियम इशू किया गया है, तो यहाँ पर डाल दो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व, कितना पैसा है 1,50,000, ऐड कर दो तो 0 0 7 9 9 5 14, there is 5, 5,49,700। इसकी एंट्री कर देंगे, शेयर कैपिटल के आगे आ जाएगा 3,99,700 और सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा आ जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस के आगे 1,50,000 हो गया। इसको टोटल कर दो, टोटल अमाउंट is 5,49,700। देखिए ये कैश बुक के अमाउंट के बराबर हो गया ना, इसका मतलब होता है सेकंड की एंट्री करेंगे हम एसेट्स की। एसेट्स में सबसे पहला जो हेडिंग बनता है ये हो जाएगा नॉन करंट एसेट्स की। Non current assets, non current assets तो भैया पर है नहीं तो खाली छोड़ देंगे। सेकंड है हमारे पास करंट एसेट्स। अब करंट एसेट्स में हमारे पास वैल्यू दे रखा है कैश, जिसको बोलते हैं cash and cash equivalent, cash and cash equivalents. The amount is 5,49,700, बराबर हो गया टोटल 5,49,700। ये है हमारा बैलेंस शीट, राइट। इसी तरह से आपको शो करना होगा, तब जाके ऐसे क्वेश्चन बेसिकली एग्जाम में 6 मार्क्स में पूछे जाते हैं। अगर यहाँ पर भी आपको कोई डाउट होता है, अपने डाउट को बेझिझक मुझसे पूछिए, कोई भी डाउट हो किसी भी तरीका का हो, ठीक है ना, that is आप मुझसे सोशल मीडिया के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं, सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली कोई पर्सनल डाउट है, I have my WhatsApp number here, okay, WhatsApp के थ्रू भी मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए thank you and bye.